हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं, हरियाणा सीईटी ग्रुप डी 10,997 जो कैंडिडेट थे उन्होंने 8 मार्च से लेकर 11 मार्च तक अपनी ज्वाइनिंग करवाई अपने अपने संबंधित हेडक्वार्टर में जोन के अकॉर्डिंग। जब से ज्वाइनिंग किया है दोस्तों तब से ग्रुप डी के जो कर्मचारी हैं, नए जो सिलेक्टेड एस्पिरेंट हैं, उनके दिमाग में एक ही कंफ्यूजन है कि सैलरी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, सैलरी कब तक मिलेगी, सैलरी कितने दिन की मिलेगी, क्या ड्यूटी ज्वाइन करने के बाद ही सैलरी मिलेगी, क्योंकि अभी तक पोस्ट और डिपार्टमेंट भी आपको नहीं मिले थे ऑफिशियली। इलेक्शन ड्यूटी आपकी करवाई गई, उसमें भी सभी को नहीं बुलाया गया, तो वहां पे भी एक कंफ्यूजन रहा कि जो इलेक्शन ड्यूटी पे गए हैं और जितने दिन इलेक्शन ड्यूटी की है केवल उतने ही दिन का उनको वेतनमान मिलेगा। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। हमने आपको शुरू से एक बात कही है कि सैलरी आपको जिस दिन आपने ज्वाइनिंग किया है उस दिन से सैलरी आपकी शुरू हो चुकी है। और अब बड़ी अपडेट आ गई है आपकी सैलरी के संबंध में। आपको सैलरी जिस दिन से आपने ज्वाइन किया है अपने हेडक्वार्टर में, अपने मंडल में, तब से दोस्तों जब तक आपको डिपार्टमेंट नहीं मिलते तब तक आपको सैलरी मिलेगी दोस्तों। यानी लगभग 4 से 4.25 महीने की सैलरी आपको मिलने वाली है। कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, जानने के लिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और दोस्तों अगर आपको हमारी इंफॉर्मेशन अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक करके अप्रिशिएट जरूर करिए, क्योंकि रियल और ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन लाने का हम प्रयास करते हैं। तो आपका एक लाइक हमें अप्रिशिएट करता है, आपका कोई पैसा नहीं लगता, हमें बस मोटिवेशन मिलता है कि हाँ हम अच्छा काम कर रहे हैं। आइए दोस्तों, तो एक चीज तो आप जानते हैं कि 10,997 की जो ज्वाइनिंग है दोस्तों आपकी हो चुकी थी 10 मार्च को, यानी 8 मार्च से लेके 11 मार्च तक आपकी ज्वाइनिंग चली दोस्तों, ठीक है। और अभी चल रहा है दोस्तों आपका आज 27 जून हो चुका है, तो अभी इस महीने तो मिलेगी नहीं, ठीक है। यानी आप कहें तो भैया 11 मार्च से लेके 11 जुलाई, ठीक है, कितने महीने हो जाएंगे दोस्तों, 11 अप्रैल, 11 मई, 11 जून, 11 जुलाई, तो 4 महीने तो ये हो जाएंगे दोस्तों, ठीक है। 4 महीने ये और जुलाई के अंत में मिलती है सैलरी, हमेशा लास्ट में आती है। तो ये 11 जुलाई भैया 20 दिन और बच जाएंगे, तो लगभग लगभग कह सकते हैं कि 4.5 महीने की सैलरी आपको मिलेगी, ठीक है। और लगभग लगभग दोस्तों बेसिक पे आपको मिलेगी, तो मेरे हिसाब से 25,000 के आसपास आपको सैलरी मिलेगी। तो 25 चौक 100, यानी लगभग 1,12,000 के आसपास आपको सैलरी आने वाली है जुलाई के एंड में दोस्तों। आइए इसके संबंध में नोटिस देखिए जरा। तो ये नोटिस आज का ही रिलीज हुआ है दोस्तों, 27 जून 2024 को है। यहां पे all divisional commissioner of Haryana, deputy commissioner Panchkula, इनको भेजा हुआ है। किसकी तरफ से भेजा है दोस्तों, ये देख लीजिए, director general human resource development department. ये वही डिपार्टमेंट है जिसने अभी कल परसों 2-3 दिन पहले ही पोस्ट वाइज, कैटेगरी वाइज और डिस्ट्रिक्ट वाइज ग्रुप डी की वैकेंसियों का ब्यौरा मांगा था। Regarding Disbursement of salary to common cadre group D employees who joined against advertisement number /2023 दोस्तों, ठीक है। तो देख लीजिए क्या लिखा है यहां पे, अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे सैलरी मिलेगी। Reference to the subject, it is intimated that the provisional appointment letter were issued to the all selected common cadre group D. भैया आपको प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर मिले, उसके बाद आपने अपने हेडक्वार्टर में आपने ज्वाइन किया, किसी ने गुड़गांव, किसी ने कहीं रोहतक हिसार में ज्वाइन किया होगा, अलग अलग मंडल में। Whose name were recommended by HSC against /1/2023 by DGHRD with the direction to join in respective divisional commissioner and deputy commissioner Panchkula. आपने अपने रेस्पेक्टिव डिविजनल कमिश्नर में डिवीजन में आपने ज्वाइन कर लिया है दोस्तों, ठीक है। Now government has decided to pay the salary to above said employee through DGHRD। ये डीजी ह्यूमन रिसोर्सेज डिपार्टमेंट है, ये कोई बैंक का, ये मतलब ये समझना, ये मत समझना कि भैया बैंक की कोई नई स्कीम है कि इसके तहत आपको पेमेंट मिलेगी। ये हेडक्वार्टर जो ह्यूमन रिसोर्स है उसकी तरफ से सैलरी आपको मिलेगी। Therefore you are requested to send the attendance report along with following information in the specific proforma within 2 days prospectively. इनको 2 दिन के अंदर अंदर इनको भेजना है। अब इसमें क्या मांगा है दोस्तों, जरा देखिएगा। सबसे पहले यहां पे दोस्तों आपका इसमें डिटेल मांगा गया है, नाम, father name, roll number, gender, category, marital status, nationality, address आपका, ज्वाइनिंग आपने किस दिन किया है, ठीक है, Aadhaar card number, PAN card number, bank की डिटेल, ठीक है, बैंक में आपका bank account number, IFSC, branch code, relieve after resignation ये लिखा है, लीव अवेल्ड नोट, कोई छुट्टी ली है, मोबाइल नंबर और रिमार्क दोस्तों, ठीक है। और ये इनको जल्दी से जल्दी भेजने को लिए कहा गया है। अब बात करते हैं कि सैलरी आपको कैसे मिलेगी। तो पहली चीज, आधार कार्ड सभी बच्चों का बैंक से लिंक होता है, ठीक है। अभी आपने करवाया होगा, लगभग 99% बच्चों ने आधार कार्ड लिंक करवाया होगा। पैन कार्ड ऑलरेडी आपको पता है कि बैंक से लिंक ही होता है। दूसरा, बैंक की डिटेल। अब आप कहेंगे सर ज्वाइनिंग के टाइम पे हमने तो कोई बैंक की डिटेल नहीं दी, बिल्कुल नहीं दी। अभी इनसे 2 दिन में आपका ये डिटेल मांगा गया है कि भैया ये भेज दीजिए हमें कि कितने कर्मचारियों ने ज्वाइनिंग किया है। धीरे धीरे प्रोसेस में दोस्तों सैलरी कब मिलेगी पहले इसकी बात कर लेते हैं। तो जून तो अभी खत्म हो चुका है, जून की अभी अब ये मत सोचना कि भैया 31 मतलब 30 जून को या 1 तारीख को आपकी सैलरी आने वाली, नहीं। आपकी जो सैलरी आएगी वो आपका डिपार्टमेंट पोस्ट मिलने के बाद आएगी और जुलाई के लास्ट में आएगी।
यानी 31 जुलाई को आपका पेरोल है वो कन्वर्ट हो जाएगा और 31 जुलाई या 1 अगस्त के आसपास, क्योंकि महीना आपका 30-31 को कंप्लीट होता है, तो सैलरी लगभग पेरोल पे डिपेंड करती है। अगर वो डिजिटल पेमेंट आ रही है तो तुरंत डल जाती है। जैसे पैरामिलिट्री फोर्सेज होती हैं, सीआरपीएफ, आईटीबीपी, इनमें तो इनमें पेरोल जो है डिजिटली आता है तो उसमें डल जाता है। कई बार क्या होता है कि ऑफलाइन पेरोल सबमिट होते हैं तो उसमें टाइम लगता है, 1-2 दिन लेट आगे पीछे हो जाता है, ठीक है। कहने का मतलब आपकी जो सैलरी है जुलाई के लास्ट मिलेगी, जुलाई के बाद मिलेगी, ठीक है, जुलाई के अंत में यानी 31 जुलाई को सैलरी आपकी मिलेगी, ठीक है। तब तक दोस्तों प्रोसेस ये हो जाएगा कि आपकी बैंक डिटेल हो सकता है कि आपको अपने डिवीजन ऑफिस में बुला लिया जाए, डिवीजन हेडक्वार्टर में बुला लिया जाएगा, अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक की कॉपी की पासबुक जो है ना फोटोकॉपी लेके आपको बुला लिया जाएगा, आपसे जमा करवा के हेडक्वार्टर भेज दिया जाएगा। या हो सकता है कि भैया आपका ज्वाइनिंग के टाइम पे जो डिपार्टमेंट आपका 10 जुलाई के आसपास आपको पूरी तरह से डिपार्टमेंट वगैरह 10 या 15 जुलाई तक दे देंगे, तो संबंधित डिपार्टमेंट जहां पे आप ज्वाइन करोगे वहां पे आपकी डिटेल लेके वो सेंड कर दिया जाएगा और आपकी सैलरी मिल जाएगी। फिलहाल इन्होंने कहा है कि डिटेल भेज दीजिए किन किन ने ज्वाइन किया है, attendance report along with the following information. तो इसमें ये तो ब्लैंक, ये तो आपका भरा जाएगा, आधार कार्ड तो सबने दिया है, ठीक है। और ये आपसे हो सकता है कि फोन कॉल पे मांग लिया जाए या डिवीजन हेडक्वार्टर मांग लिया जाए, ये आपका प्रोसेस इनका है। लेकिन आपके लिए खुशखबरी ये है, जो आपको पार्टी करनी है वो इस बात की करनी है कि सैलरी भैया जुलाई तो 4.5 महीने लगभग कंप्लीट हो जाएंगे, 1.25 लाख के आसपास आपकी सैलरी आने वाली है। तो एक बड़ी खुशखबरी होनी चाहिए, ठीक है। क्योंकि बहुत कल भी एक ग्रुप था दोस्तों, मैं इस प्रकार की बातें करना नहीं चाहता, उस ग्रुप में भी एक कह रहा था कि सैलरी नहीं मिलेगी फलाना, मैंने कहा था भैया सैलरी मिलेगी, तो तुरंत ही मतलब गाली गलौज पे आ गया कि सैलरी कौन देगा, फलाना कौन देगा। भैया एचआरडी डिपार्टमेंट देगा, हेडक्वार्टर से आती है सैलरी, ठीक है। आप अपने डीसी ऑफिस में ज्वाइन कर रहे हो, वहां सैलरी नहीं मिलेगी, सैलरी निकलती है डीजी हेड आरटी से, हेड ऑफिस से निकलती है, ठीक है। आईटीबीपी में कोई कर्मचारी काम कर रहा है तो उसको सैलरी आईटीबीपी देती जरूर है, लेकिन आईटीबीपी के पास पैसा नहीं है, पैसा जाता है गृह मंत्रालय से, और गृह मंत्रालय से पैसा जो है आईटीबीपी को जाता है, सीआरपीएफ को जाता है, दिल्ली पुलिस को जाता है, हर पैरामिलिट्री फोर्सेज को हेडक्वार्टर से पैसा जाता है, वहां से सैलरी मिलती है। तो सेम प्रोसेस आपका रहेगा, आपको सैलरी एचआरडी की तरफ से मिलेगी, लेकिन वो कब मिलेगी दोस्तों, जब आप डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लेंगे, आपकी अपनी पोस्ट पे रिपोर्ट कर देंगे, तब आपका जो संबंधित डिपार्टमेंट होगा, मान लीजिए इरिगेशन डिपार्टमेंट आप ज्वाइन किया है, तो वहां से उसके थ्रू आपको सैलरी मिलने वाली है, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि भाषा आपको समझ में आ गई होगी। तो अपडेट ये है, सैलरी मिलेगी, जो कंफ्यूजन था कि नहीं मिलेगी फलाना होगा, वो सारी चीजें दूर हो चुकी है। सैलरी आपकी मिलेगी भैया 4 महीने की, 4.25 महीने की, तो खुशी मनाइए और मिलेगी। ये सारा प्रोसेस हो जाएगा, 30-31 जुलाई को आपको मिलेगी सैलरी दोस्तों, ठीक है। इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे जुड़े रहने के लिए हमारे साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।